प्रेंड्स नमस्कार मैं डॉक्टर देवेंद आप सभी लोग हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब आप सभी लोगों को आज मैं बताना चाहूंगा कि हमारा जो ब्लड होता है इंप्योर कैसे हो जाता है अगर इंप्योर ब्लड है तो इसे ठीक किया जाता है को स्विंटेजर हो जाती है इन्यमिया भी हो सकता है और शावसात में पित्ती निकल आती है या पिमपिल्स वो जाते हैं उसमें पस भर जाता है चीजें हो जाता है gefें बाल लगता हैं या इसकी काफी सपोटे हो जाता है तो कहने के कुल मोटा मोटा मतलब है कि आपका जो impure blood है उसे pure करने के लिए कुछ homeopathic medicines है जिसको हम आपको बताएंगे उसको आप कैसे लेना ये भी बताएंगे यूज करके आप सारी problem ठीक कर सकते हैं बहुत सारे लोग दाध हो जाता है इसको ringworm बोलते हैं परशान रहते हैं और इसका एक symptom और ब्लड की पेशाप करने के बाद और उसमें जलन होने लगती है और इसके साथ ही साथ में चेंज वेदर होता है तो उसमें भी तुचा आपकी एफियर टीशू में प्रॉब्लम आ जाती इसमें रेडनेश हो जाता है श्वैलिंग हो जाती पॉफिनेश हो जाता है बर्णिंग होने लगती पित्ती उठ जाती इन सब चीजों को यह जो टॉनिक में बता रहा हूं कंबिनेशन है होमेपेथिक में बहुत अच्छा है बहुत एफेक्टिव है फ्रेंस इसको आप लेकर एक बिल्कुल ठीक हो जो किसी भी होमेपेथिक मेडिकल स्टोर पे आप चले जाएए मैं आपको दवा का नाम बता रहा हूं उसको ध्यान से सुनिए सार्सा पैरिला क्यों चाइना क्यों फाइटो लगका क्यों टीनिया इस्पोरा क्यों और बर्वेरी सक्वाफॉलियम क्यों यह पांचों मदर टिंग्चर आप 30 ml में ले ठीक हो जाएगा जितनी भी इस्किन की प्रोब्लम है सब शॉर्ट आउट हो जाएंगी और अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज इसे लाइक सेर सब्सक्राइब जरूर कर दें बेल को प्रेस कर दें ताकि आने वाले सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सब्सक्राइब कर देंगे क्यों